सो हेलो दोस्तों, आज की इस video में मैं आपको बताऊंगा जैसा अभी आप स्क्रीन पर देख रहे हैं वैसी Midjourney AI photo editing आप अपनी फ़ोटो के साथ कैसे करेंगे। अगर आप भी इस तरह की फ़ोटो एडिट करना चाहते हो और ये वाली जो फोटो अभी काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड में चल रही है, तो अपनी फ़ोटो कुछ इस तरह के अगर आप बनाना चाहते हो तो उसको आप कैसे बनाएंगे उसका मैं पूरा प्रोसेस में आपको यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप बताऊँगा। तो video में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे channel पर नए हैं तो रिक्वेस्ट है channel को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन जरूर से सेट कर ले, ताकि जब भी हमारी कोई नई video आए उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो सबसे पहले इस वाले फ़ोटो को एडिट करने के लिए आपको प्ले स्टोर पे आना है। प्ले स्टोर पे आने के बाद सर्च बार में आपको डिस्कॉर्ड सर्च करना है। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से आप सर्च कर लीजिए, तो ये आपको ऊपर की तरफ मिलेगा, इसको आपको इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद आप इस वाले एप्लीकेशन को ओपन कर लीजिए। अब जब पहली बार अगर आप यहाँ पे आओगे तो सबसे पहले आपको रजिस्टर करना होगा। तो रजिस्टर करने के लिए जो रजिस्टर का ऑप्शन मिलता है वहाँ पे आपको क्लिक करना है। रजिस्टर पे क्लिक कर लीजिए। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको सबसे पहले अकाउंट बनाने के लिए आप अपने फ़ोन नंबर का भी यूज़ कर सकते हो या तो फिर अपने ईमेल का भी यूज़ कर सकते हो। आपको जो भी सही लगे उसको आप सिलेक्ट कीजिए। सिलेक्ट करने के बाद चाहे तो आप अपना फ़ोन नंबर डालिए या तो फिर ईमेल से अगर करना है तो अपना ईमेल डाल दीजिए। ईमेल डालने के बाद नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक कीजिए। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना यूज़र नेम सेट करना है। कोई भी यूज़र नेम आप यहाँ पे आप दे सकते हो, जो आपका नाम है या कुछ भी आप यहाँ पे दे सकते हो। उसके बाद नीचे पासवर्ड का ऑप्शन है, तो आपको यहाँ पर कोई भी पासवर्ड आपको लगा देना है, जो भी आपको अच्छे से याद रहे वैसा पासवर्ड आप यहाँ पे लगा दीजिए और फिर नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक कीजिए। उसके बाद यहाँ पर आपको अपनी बर्थडे डालनी है और फिर उसके बाद आपको यहाँ पर क्रिएट अकाउंट पर क्लिक करना है। जैसे ये कर लोगे आपका जो अकाउंट है यहाँ पे सक्सेसफुली क्रिएट हो जाएगा। उसके बाद चाहो तो यहाँ पर अपनी प्रोफाइल फोटो आप सेट कर सकते हो, अपनी फोटो को भी लगा सकते हो गैलरी में से, या तो फिर नीचे में से कोई भी एक अवतार को भी आप सिलेक्ट कर सकते हो। कोई भी सिलेक्ट कर लीजिए। फिर नीचे नेक्स्ट का बटन है वहाँ पे आप क्लिक कीजिए। उसके बाद अब यहाँ पर आपको यहाँ पे टिक करके रखना है ताकि आपका कोई दोस्त अगर इस पे है तो वो आपको सर्च कर सके, तो इसको टिक करके रखिए। फिर नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक कर लीजिए। तो यहाँ पर हमारा जो एप्लीकेशन में काम है पूरा कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ से आपको बैक आ जाना है। ओके, बैक आने के बाद अब आपको अपने mobile फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है। उससे पहले यहाँ पर आपको एक मेल आया होगा, तो उस मेल को आपको कंफर्म करना होगा, ठीक है, वेरीफाई करना होगा। तो पहले आप अपने मेल को चेक कीजिए, जो भी ईमेल आपने डाला था उस वाले मेल पे आया होगा, तो उस पे उसमें जाइए। जैसे कि यहाँ पे देखिए ये है वेरीफाई ईमेल एड्रेस, तो उस पर आपको क्लिक करना है, इसको ओपन कीजिए। इसके बाद नीचे आपको मिलेगा वेरीफाई ईमेल, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करोगे आपका जो ईमेल है वो सक्सेसफुली वेरीफाई हो जाएगा। तो आपको इसको वेट करना है वेरीफाई होने तक। ये देखिए एकदम परफेक्टली वेरीफाइड हो चुका है। अब आपको कंटिन्यू टू डिस्कॉर्ड पे क्लिक करना है। तो यहाँ पर अब इस तरह से फिर से एप्लीकेशन ही ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर हमारा यहाँ पर पूरा काम कंप्लीट हो चुका है। तो अब यहाँ से आपको बैक आना है। बैक आने के बाद अब आपको क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है।
तो यहाँ से हम चलते हैं क्रोम ब्राउज़र में। अब क्रोम ब्राउज़र को ओपन करने के बाद आपको सर्च बार में सर्च करना है Midjourney Ai Discord. देखिए यहाँ पे मैंने सर्च करके रखा हुआ है, ऊपर की तरफ दिख रहा होगा Midjourney Ai Discord, इसको सर्च करना है और फिर नीचे की तरफ स्क्रॉल कीजिए, ये देखिए ये मिल जाएगा आपको। ये या तो फर्स्ट नंबर पे, सेकंड नंबर पे होगा, जहाँ पे भी है उसको ओपन कीजिए। क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा एक्सेप्ट इन्वाइट का, तो एक्सेप्ट इन्वाइट कर लेना है। जैसे एक्सेप्ट इन्वाइट करोगे उसके बाद यहाँ पर एक सर्वर बन जाएगा, ठीक है, मैं आपको दिखा देता हूँ। ओके, यहाँ पे आप चाहो तो ही या हिम या सी या हर जो भी आप चाहो उसको आप सिलेक्ट कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे जो फर्स्ट वाला है वही सिलेक्ट कर लेता हूँ। ओके, इसको मैं सिलेक्ट करूँगा, फिर नेक्स्ट वाले बटन पे मैं क्लिक कर लेता हूँ। इसके बाद आपको अपना जो भी लोकेटेड एरिया है उस बारे में आपको सिलेक्ट करना है, फिर फिनिश वाले बटन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पर आपका एक सर्वर बना होगा, मैं आपको दिखा देता हूँ। ऊपर की तरफ देखिए जो सेकंड नंबर का मैसेज का आइकन है उसके नंबर ये देखिए, उसका सेकंड नंबर का है वो सर्वर है, वहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको नीचे आपको तीन चार ऑप्शन देखने को मिलेंगे, ठीक है। यहाँ पे न्यू कमर रूम्स लिखा हुआ है, ये देखिए यहाँ पर है। थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल कीजिए इस तरह से, तो ये देखिए ये है न्यू कलर रूम्स। इसमें से किसी एक में आपको जाना है, यहाँ पे चार है, चार में से किसी एक में आप जाइए। किसी एक पे जाओगे तो इस तरह से यहाँ पे ये पूरा इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा और यहीं से आप अपनी फ़ोटो को एडिट कर सकेंगे। अब फोटो को कैसे एडिट करना है वो मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले आपको अपनी फ़ोटो को अपलोड करना होगा। तो अपलोड करने के लिए प्लस के आइकन पे क्लिक करें और फिर येलो वाले बटन पे क्लिक कर लीजिए।
अब यहाँ पर आपको अपनी फ़ोटो को अपलोड करना है, तो कोई भी जो भी आपकी फ़ोटो है उसको अपलोड करें। ध्यान रहे आपका फ़ोटो में जो फेस है वो अच्छे से दिखना चाहिए, उस तरह की फ़ोटो आप अपलोड करिए। जैसे कि यहाँ पे मैंने अपलोड की है, जैसे अपलोड करोगे यहाँ पे आपकी फ़ोटो अपलोड हो जाएगी। उसको थोड़ी देर आने में टाइम लगेगा, आपको वेट करना है। अगर आपको फ़ोटो नहीं मिलती है तो यहाँ पे देखिए आपको जो आपका यूज़र नेम होगा वो आपको ढूंढना होगा। तो अगर मान लीजिए आपकी फ़ोटो उस तरह से ऊपर हो गई, जैसे कि अगर आप फोटो अपलोड करोगे उसको टाइम लगेगा, तो बहुत से लोग यहाँ पे फोटो अपलोड करते रहते, तो हो सकता है आपकी फ़ोटो ऊपर की तरफ कहीं पे चली गई होगी, तो आपको उसको ढूंढना होगा, ठीक है। ऊपर नीचे इस तरह से आप देख लीजिए, आपको थोड़ा ऊपर जाना होगा जहाँ पे आपकी फ़ोटो मिल जाएगी, ठीक है। या तो फिर यहाँ पे देखिए न्यू मैसेज लिखिए, यहाँ पे अगर भी अगर आप क्लिक करोगे तब भी आपको इसी के आसपास कहीं पे आपको अपनी फ़ोटो मिलेगी। तो यहाँ पर हम देख लें, थोड़ा ऊपर की तरफ हम चेक करते तो देखिए ये रही हमारी फ़ोटो जो हमने अपलोड की थी। और यहाँ पर आपको अपना यूज़र नेम देख लीजिए, तो आपको अच्छे से इस तरह से अपनी फ़ोटो मिल जाएगी। फ़ोटो मिलने के बाद आपको फ़ोटो पे क्लिक करके रखना है और थोड़ी देर आपको इसको टैप करके रखना है। तो यहाँ से इस तरह से ऑप्शन खुलेंगे। तो यहाँ पर आपको नीचे ऑप्शन मिलेगा कॉपी मीडिया लिंक का, इस पर क्लिक करना है। कॉपी मीडिया लिंक करने के बाद जो ये मैसेज बॉक्स है उस पर आपको क्लिक कर लेना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको वन टू थ्री नंबर जो होते हैं उस पर जाना है कीबोर्ड पे और यहाँ से एक स्लैश देना है, ठीक है। ये वाला स्लैश है, इसको स्लैश सबसे पहले दीजिए। उसके बाद आपको यहाँ पर लिखना है इमेजिन। ओके, तो इमेजिन लिखिए, यहाँ पे मैंने देख लिखा हुआ है, इस तरह से आप लिखेंगे। इसके बाद प्रॉम्प्ट लिखना है। प्रॉम्प्ट लिखने के बाद यहाँ पर ये जो स्पेस है बीच में, उस स्पेस को आपको कट करना है, तो इसको हटा दीजिए, डिलीट कीजिए। तो इस तरह के दो प्रॉम्प्ट आएंगे, तो इसमें से एक प्रॉम्प्ट को आपको डिलीट करना है और जो दो कॉलम है उसको रहने देना है, जो दो डॉट है उसको रहने देना है। उसके बाद आपने जो कॉपी लिंक किया था उसको पेस्ट कर देना है, मतलब अपनी इमेज का लिंक यहाँ पे पेस्ट करना है। पेस्ट करने के बाद यहाँ पे एक स्पेस दीजिए। उसके बाद अब अपनी फ़ोटो जिस तरह की आप बनाना चाहते हैं वो चीज़ आपको यहाँ पे लिखनी होगी। आप जो भी चीज़ यहाँ पे लिखोगे, जो भी आप कमांड दोगे, वही चीज़ आपकी फ़ोटो में अप्लाई हो जाएगी। जैसे कि मैं यहाँ पे लिखूंगा थ्री डी रियलिस्टिक तो यहाँ पे जैसा मैं लिख रहा हूँ उस तरह से भी आप लिख सकते हो या फिर अपने हिसाब से भी कुछ लिख सकते हो। एक चीज़ लिखने के बाद आपको एक कॉमा देना होगा, जैसे कि थ्री डी रियलिस्टिक के बाद मैंने कॉमा दिया, उसके बाद हैंडसम गाय, फिर से मैंने कॉमा दिया, उसके बाद आगे की जो चीज़ आप लिखना चाहते हो अपने फ़ोटो में जो भी चीज़ आप अप्लाई करना चाहते हो, जैसे कि मैं लॉन्ग कर्ली हेयर रखना चाहता हूँ अपने फ़ोटो में, तो लॉन्ग कर्ली हेयर में लिखूंगा, फिर से मैं कॉमा दे दूंगा, उसके बाद आगे और भी जो भी चीज़ मैं यहाँ पे ऐड करना चाहता हूँ वो चीज़ फिर से मैं यहाँ पे लिखूंगा। तो आप अपने हिसाब से कोई भी चीज़ यहाँ पे आप लिख सकते हो। जैसे कि मैं स्टारी स्काई लिखूंगा, स्काई को मैं स्टारी रखना चाहता हूँ, and red moon, red moon का मतलब है जो आपको मेरी जो थंबनेल आपने देखी होगी, जो स्टार्टिंग में जो फोटो आपने देखी उसमें जो रेड कलर का जो शेड आ रहा था फेस पे, जो कलर आ रहा था, वो चीज़ आपको रेड मून लिखोगे तो वो आएगी। इसके बाद फिर से आपको कॉमा देना है और बाकी जो भी चीज़ आप यहाँ पे लिखोगे वो सारी चीज़ आपकी फ़ोटो में अप्लाई होगी। आप चाहो तो बिग हेडफोन लिख सकते हो या तो फिर कैट या तो फिर डॉग, कोई भी चीज़ जो भी आप फोटो में चाहते हो वो आप यहाँ पे लिख सकते हो। लिखने के बाद आपको आपको एट के लिखना है, फिर कॉमा देना है, फिर यहाँ पर लास्ट में वी फोर लिखना है। ये दो चीज़ आपको लास्ट में लिखनी है।
तो जब भी आप अपनी फ़ोटो बनाएंगे आपको लास्ट में एट के और फिर कॉमा देना है, फिर वी फोर लिखना है, उसके बाद इसको आपको सेंड करना है। ओके, जैसे सेंड करोगे आपका ये जो कमांड हो इस तरह स्टैंड सेंडिंग कमांड लिख के आ जाएगा। ऊपर की तरफ आपका जो आपने अपना नाम रखा होगा वो नाम आएगा। इस तरह से आपका ये फोटो बनना स्टार्ट होगा। तो अब यहाँ पे देखिए इसको बनने में थोड़ा टाइम लगता है, तब तक बहुत से लोग यहाँ पे फोटो बना रहे होते हैं। तो हो सकता है आपकी फ़ोटो ऊपर की तरफ चली जाएगी, तो आपको यहाँ पर फिर से अपनी फ़ोटो को ढूंढना होगा। ठीक है, काफ़ी सारे लोग ऐसा बोलते हैं कि हमारी फ़ोटो यहाँ पे बन नहीं रही या तो मिल नहीं रही है, तो आपको अपनी फ़ोटो को ढूंढना होगा। तो ढूंढने के लिए आप ऊपर की तरफ स्क्रॉल करके देख सकते हो या तो फिर आपको यहाँ पर मैसेज के आने का वेट भी कर सकते हो। जब मैसेज आएगी मतलब कि आपकी जो फोटो बन जाएगी, तो ये जो तीन लाइन आपको ऊपर की तरफ दिख रही है वहाँ पर एक मैसेज बन के आ जाएगा, मतलब कि आपकी फोटो बन चुकी है। मैं आपको दिखाऊंगा जब बन जाएगी तब हम यहाँ पे वेट कर लेते हैं। देखिए कुछ मैसेज आ चुके हैं, लेकिन अभी हमारी फोटो नहीं बनी है। जब भी बनेगी वो जो तीन लाइन ऊपर की तरफ है वहाँ पर आपको एक रेड कलर का मैसेज देखने को मिलेगा। मैं आपको अभी दिखा दूंगा जब ये बन जाएगी। ठीक है, हम थोड़ा सा हम वेट कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम वेट करेंगे, या तो फिर आप अपने जो आपने कमांड दिया उस कमांड को भी आप इस तरह से ऊपर की तरफ ढूंढ सकते हो। आपको ऊपर की तरफ आपका जो कमांड दिए है वो कमांड आपको जरूर से देखने को मिल जाएगा। और ये देखिए यहाँ पे जो रेड कलर का एक नंबर बन के आ गया, मतलब हमारी फोटो बन के तैयार है। ठीक है, देखिए हमारी फोटो हमको मिल चुकी है। ये कुछ हमारे देखिए ये है, ओके, तो ये देखिए हमारा नाम है Ajaysinh, at the rate Ajaysinh. इस तरह से आपका भी अकाउंट का नाम होगा। उसी के नीचे आपने जो भी कमांड दिए होंगे उस तरह की आपकी फोटो बन के तैयार होगी। जैसे कि हमने यहाँ पे देखिए थ्री डी रियलिस्टिक हैंडसम गाय और लॉन्ग कर्ली हेयर भी लिखा था, तो इस तरह लॉन्ग कर्ली हेयर भी है इसमें, और काफ़ी कमाल की हमारी फोटो बन के तैयार हो चुकी है। तो इस तरह से आप अपनी फोटो को बना सकते हो। अब फोटो को डाउनलोड कैसे करना है, तो डाउनलोड करने के लिए आपको फोटो के ऊपर क्लिक करना होगा। फोटो पे क्लिक करोगे उसके बाद इस तरह से फोटो आएगी। अब यहाँ पे ऊपर तीन डॉट ऑप्शन पे जाइए और यहाँ पे सेव वाले बटन पे क्लिक करें। जैसे सेव करोगे ये फोटो आपकी गैलरी में सेव हो जाएगी। और इसी तरीके से आप अपनी अलग-अलग फ़ोटो को बना सकते हो। ठीक है, आपके जो एक फ़ोटो है उसी फ़ोटो से आप अलग-अलग कमांड देके अलग-अलग फ़ोटो को बना सकते हो। उम्मीद करता हूँ आप सभी को आज का हमारी वीडियो पसंद आएगी।